हेलो फ्रेंड, नमस्कार। आज हम आपके साथ बहुत ही टेस्टी crispy एक स्नैक की रेसिपी शेयर करने जा रहे हैं। ये एक इवनिंग स्नैक्स भी है, आप इसे चाय के साथ किसी भी समय बना सकते हैं, ब्रेकफास्ट में भी बना सकते हैं, जैसे बच्चे के बच्चों के टिफ़िन में हो तब भी बना सकते हैं। अब यहाँ पे हम आलू डालेंगे उबले हुए। यहाँ से मैं थोड़े से छः से सात आलू डाल रही हूँ उबले हुए, तो इन्हें आपने अच्छी तरह मैश कर लेना है। अगर साइज़ में आलू थोड़े बड़े हैं तो आप चार आलू यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पे मैं इसके अंदर हरी मिर्च डाल रही हूँ। यहाँ पे एक प्याज कटा हुआ वो डाल देती हैं। आलू का साइज़ थोड़ा छोटा था इसलिए मैंने आलू थोड़े ज़्यादा यूज़ किए हैं। यहाँ पे कटा हुआ धनिया डाल लेते हैं इसके अंदर। धनिया से इसका फ्लेवर बहुत अच्छा हो जाता है। इसके अंदर अब डालेंगे हम आधा चम्मच अदरक और लहसुन की पेस्ट, आधा चम्मच नमक डाल देते हैं। नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालें। यहाँ पे धनिया पाउडर, भुना हुआ जीरा आधा आधा चम्मच, और यहाँ पे चाट मसाला आधा चम्मच। यहाँ पे आप अमचूर पाउडर भी डाल सकते हो। और यहाँ पे मैंने मूंग दाल ली है। इस दाल को मैंने भिगो दिया था रात भर, और ये मैंने तीन से तीन चम्मच के करीब भिगोए थे और ये फूल के काफ़ी ज़्यादा हो गई है। और यहाँ पे अब हम ब्रेड क्रम्स डालते हैं। चार स्लाइस ब्रेड की मैंने ग्राइंडर में डाल के अच्छी तरह पीस ली हैं, उनका क्रम्स बना लिए हैं। अब हम इसे अच्छी तरह मैश कर लेंगे और मिक्स कर लेंगे। ब्रेड क्रम्स आप अपने हिसाब से डाल सकते हैं, वो आलू की क्वालिटी पे डिपेंड करता है कि ब्रेड क्रम्स कितने डालने हैं। अगर आलू थोड़े ढीले हैं तो यहाँ पे ब्रेड क्रम्ब थोड़े ज़्यादा डल जाएंगे। और यहाँ पे हम थोड़ी सी काली मिर्च डाल देते हैं इसके अंदर, ब्लैक पेपर पाउडर, और इसे भी अच्छी तरह मिक्स कर लेते हैं। लीजिए, ये हमारा डो हमारा रेडी हो गया है। अब हमें इसके स्नैक्स रेडी करने हैं। या तो आप इसे टिक्की के आकार में रेडी कर लीजिए या फिर आप सिलेंड्रिकल शेप में दे दीजिए। किसी भी आकार में आप इसके स्नैक रेडी कर सकते हैं। मैं इसके पहले छोटा सा एक पार्ट लेती हूँ और इसे गोल करेंगे पहले, फिर थोड़ा सा लंबा करेंगे, सिलेंड्रिकल शेप में इसे बनाकर रेडी कर लेते हैं। तो ये वाली शेप बहुत अच्छी लगती है स्नैक्स की। हम सारे स्नैक्स इसी शेप में रेडी कर लेंगे। अगर आप इसका इसको दूसरी किसी कुकी कटर के साथ बनाना चाहते हो तो पहले एक चकले के ऊपर इसे अच्छी तरह सेट कर लें और कुकी कटर की हेल्प से इसे कट कर लें। तो किसी भी आकार में, किसी भी शेप में जो बच्चों को पसंद हो वो आप बना सकते हैं। ये टिफ़िन के लिए बहुत अच्छी रेसिपी है। मूंग दाल हेल्दी होती है और बच्चों को आप बना के दीजिए और उन्हें खाने में बहुत ही पसंद आने वाले हैं ये। और यहाँ पे मैंने सारे स्नैक्स रेडी कर लिए हैं। अब हम इन्हें फ्राई करेंगे। फ्राई करने के लिए मैंने यहाँ पे कढ़ाई में ऑयल डाल दिया है। ऑयल हमारा मीडियम से हाई फ्लेम पे गर्म होना चाहिए, लो फ्लेम पे ना हो। अगर लो फ्लेम पे हुआ तो आपके ये स्नैक्स हैं जो तेल में बिखर जाएंगे और अंदर इनके ऑयल भर जाएगा। अब हमने इसे अच्छी तरह गोल्डन crispy होने तक फ्राई करना है। कलर जो है इनका अच्छा गोल्डन होना चाहिए। ऊपर से थोड़ा सा ऑयल डाल देंगे ताकि ये आपस में चिपके ना बिल्कुल भी। अब हम इन्हें धीरे धीरे पलटी कर देंगे बीच बीच में, जैसे जैसे इसमें थोड़ा थोड़ा कलर आएगा।
अब आप इसे इस तरह चलाते जाएं। और ये जो मूंग दाल के nuggets होते हैं ये बहुत ही ज़्यादा crispy होते हैं। आप इन्हें ट्राई ज़रूर कीजिएगा। जैसे कई बार फेस्टिवल सीज़न में हम मीठा खा खा के बोर हो जाते हैं, तो ये nuggets आप बनाएं तो बहुत ही टेस्टी बनते हैं। यहाँ पे लीजिए, ये हमारे nuggets रेडी हो गए हैं। अब हम इन्हें निकाल लेते हैं नैपकिन के ऊपर, और ताकि जो एक्स्ट्रा ऑयल है इसका सारा उसके ऊपर एब्जॉर्ब हो जाए। आप कलर देखिए कितना फाइन आया है इसका, बहुत ही लाजवाब ये स्नैक्स बनते हैं। अब हम इन्हें नैपकिन के ऊपर उतार लेते हैं और सेकंड लॉट, थर्ड लॉट जो भी आप जितने भी आपने बनाए हैं आप उन्हें इसी तरह फ्राई कर लें। एक लॉट के बाद सेकंड लॉट को भी हम इसी तरह फ्राई कर लेते हैं। अब लीजिए, ये लॉट भी हमारा फ्राई हो चुका है। अब हम इन्हें ऑयल से निकाल लेते हैं और इन्हें सर्व करते हैं। आप इसे ग्रीन चटनी के साथ, टोमेटो केचप के साथ कैसे भी सर्व कर सकते हैं। ये खाने में बहुत ही ज़्यादा लाजवाब होते हैं। और अगर आपको हमारी रेसिपी पसंद आए प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। आप अगर इसे एक बार बनाएंगे तो आपको बहुत ही पसंद आने वाले हैं और बच्चे बार बार मांग कर खाएंगे। वीडियो देखने के लिए आपका सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you for watching.